दसों आप में से बहुत सारे लोग इंडिया पोस्ट पेंड बैंक की कस्टमर आइडी को भूल जाते होंगे तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा आसान तरीका बताने वाला हूँ जैसा कि दोस्तों आप सभी ये जानते ही होंगे कि इंडिया पोस्ट पेंडवेंग की मोबाइल मेकिंग अप्लिकेशन में रजिस्टेशन करते टाइम पे हमें कस्टमर आइडी की ज़रूरत पड़ती है बिना कस्टमर आइडी के हम लोगिन नहीं कर पाते हैं तो आप में से ऐसे बहुत सारी यूजर है जो कि कस्टमर आइडी को भूल जाते हैं तो वो कैसे पता करें तो एक आसान सा तरीका में आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ जिससे कि आप अपने कस्टमर आइडी को केवल दो मिनट के अंदर पता कर सकते हैं और इसके लिए आपको कस्टमर केयर में कोल करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी करना क्या है? कुछ नहीं करना है बस आपको अपने मोबाइल फोन में इमेल को ओपन कर लेना है दोस्तों आपने इंडिया पोस्ट पेंड बैंक में अकाउंट बनाते हैं टाइम पे एक इमेल आइडी को तो जरूर रजिस्टर किया होगा और उसी इमेल आइडी को आपको ओपन कर लेना है ओपन करने के बाद में दोस्तों आपको उपर उपर सर्च बार का ओप्शन मिलेगा जिसके पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे जाकर के आपको टाइप करना है आई पी पी वी स्टेटमेंट लिख करके जब आप सर्च करेंगे तो आपके सामने इंडिया पोस्ट पें नीचे आना है जब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको एक पीडिया फाइल देखने के लिए मिलेगी इस पीडिया फाइल को आपको क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है डाउनलोड करने के बाद में दोस्तों इस पीडिया फाइल को ओपन करने के लिए हमें पासवर गुपता और आपका जिनम हुआ है दस अपरेल गुनिस सो बानमे को तो यहां पे दोस्तों पासवर्ड जो है वो आपका नेम और डेट अबर्थ ही होने वाला है मगर टाइप करना का एक तरीका है और जो तरीका है चलिए मैं आपको बताता हूं तो सबसे पहले आपको अपन यहां पे हमें डेट अपरेल गुनिस सो बानमे तो सबसे पहले यहां पे हमें डेट टाइप कर देना है डेट टाइप करने के बाद मैं दोस्तों नेक्ष्ट है मन्त तो यहां पे मन्त क्या था अपरेल यानि की 0-4 तो यहां पे मैं 0-4 टाइप कर देता हूं अब दोस्तों जो 1992 में हैं उसका जोwait to be स Hunting box in the last post mister उसे यहां पर हमें। टाइप कर देना है तो यहां पर हमने password ko Anter कर दिया है अब mapina transport करने के बाद में नीचे है OK का उप्षन इसके उपर आपको क्लिक कर देना क्पर आपको क्लिक करते हैं से सक्थे हैं कि India Post इस वगरे हैं वो भी हमें देखने के लिए मिलता है मगर जब आप थोड़ा सा नीचे अगर ध्यान देंगे तो यहां पर आपको आपका India Post Pen Bank का account number भी देखने के लिए मिल जाती है देखें यहां पर नीचे account सा तरीका है मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया है जाए जल्दी से आप अपनी customer ID, account number को copy pen में type कर दीजे, note down कर लिजे, आगे आपके बहुत काम आएगा तो कैसी लगी दोस्तों आपको यह जानकारी, अगर वीडियो अच्छे लगी है वीडियो को like कर दीजेगा, दोस्तों के साथ में share कर दीजेगा, जिनके पास में India Post Pen Bank का account है और अगर आपको फिर भी कहीं कोई दिक्कत आती है, इंडिया Post Pen Bank से related कुछ आपको पूछना है, comment box है, comment करके पूछ लिजेगा, मैं reply जरूर करूँगा, मगर अभी तक आपने channel को subscribe नहीं किया है, तो सभी से request है, channel को subscribe करके bell notification को all पर सेट कर दीजेगा